लड़कियां लड़कों से कम नहीं हैं, ये कई सारी फील्ड्स में हमको आज के समय में देखने को मिलता है। और अगर हम स्पोर्ट्स की बात करें तो स्पोर्ट्स में फिफ्टी फिफ्टी का जो परसेंटेज है आज के समय में, और कई जगह तो लड़कियां लड़कों से आगे भी हैं। अगर हम जम्मू कश्मीर की बात करें तो बहुत सारे गेम्स में लड़के लड़कियां, यूथ है जम्मू कश्मीर का, वो आगे निकल के आ रहा है, नेशनल्स इंटरनेशनल्स में पार्टिसिपेट कर रहा है और मेडल्स भी निकाल रहा है। मेरे साथ Sadia Tariq हैं, श्रीनगर की हैं, प्रेजेंटेशन कॉन्वेंट 9th class की स्टूडेंट हैं और अभी ये फ़िलहाल हाल ही में 19th Junior National Games wushu की उसको अटेंड करके आई हैं और गले में आप इनके gold medal देख सकते हैं। सादिया, सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है और बहुत बहुत आपको Congratulations, आपने जम्मू कश्मीर के लिए gold medal निकाला है।
Thank you. Thank जी।
किस तरह का पूरा इवेंट रहा ये?
इवेंट तो बहुत ज़्यादा हार्ड था, बहुत ज़्यादा मतलब हरियाणा मतलब खेलना उधर पे बहुत ज़्यादा हार्ड था।
हम्म।
सो मेरी पांच फाइटें लगी थी हरियाणा के साथ, हरियाणा ए, हरियाणा बी, आसाम और मणिपुर, इन सब के साथ मेरी फाइट्स लगी थी।
हम्म। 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 अच्छा, जब आप यहाँ से गए थे, क्योंकि पिछला साल कोविड का था और शायद इतनी प्रैक्टिस करने का आप लोगों को मौका नहीं मिला होगा, अ, किस तरह से, क्योंकि वुशु है ये बहुत ज़्यादा मतलब एक टफ गेम मानी जाती है, इंजरीज भी बहुत ज़्यादा होती हैं, कैसे की प्रैक्टिस इस, इस, इस पूरे टूर्नामेंट के लिए?
अ, पहले हमने मतलब कोविड में हम लोग ने ऑनलाइन क्लासेस जो है ज्वाइन की स्पोर्ट्स की, जो हमने हमारे रमीज़ सर, एजाज सर ने ऑर्गेनाइज़ की थी वैसे।
हम्म, हम्म, हम्म,
सो हमने वैसे उधर ही पे प्रैक्टिस ही घर में करते थे। उसके बाद मतलब लगा कि नहीं बाहर निकलना है कि थोड़ा करेंगे बाहर आके, तो उसके बाद हमारे कोचेज़ ने एक ग्राउंड मतलब ये किया जहाँ पे हम लोग प्रैक्टिस कर सकते थे, तो अच्छे से सोशल डिस्टेंसिंग के साथ हम लोग अच्छे से करते थे प्रैक्टिस।
हम्म, हम्म। अ, सादिया, अगर मैं बात करूं, अ, फाइनल में किसके साथ आपकी फ़ाइट हुई थी और कितने राउंड का वो पूरा वो फाइनल में आपका मैच चला था?
जी, मैंने लास्ट फाइट गोल्ड फाइट मैंने हरियाणा के साथ खेली थी।
हम्म,
तो पहला राउंड जो है वो मैं हार गई थी। पहला राउंड, जो तीन राउंड होते हैं, पहला राउंड उसको दे दिया था, तो दूसरा और जो तीसरा है वो मैं जीत गई थी, क्योंकि मैंने मतलब मैंने कहा कि दिमाग में रखा कि नहीं कोचेज़ के लिए करना है, उनने इतनी मेहनत की है, अब मेरे को थोड़ा ये दो मिनट के लिए मुझे तो अपनी मेहनत दिखानी है यहाँ पे, तो तब जाके मेरा गोल्ड आया।
हम्म, हम्म।
मैंने वन साइड गेम फिर खेली।
सादिया, अगर हम बात करें, लड़कियां गेम्स चुनती हैं बट ये वुशु टाइप की गेम में बहुत ज़्यादा आपको एक्टिव रहना पड़ता है, बहुत ज़्यादा एनर्जी बूस्ट होती है, आपकी एनर्जी लगती भी है, इंजरीज भी होती हैं, तो ये गेम क्यों चुनी है आपने? मतलब क्या इसकी तरफ किस तरह का, कैसे बढ़ा आपका इंटरेस्ट?
नहीं, मतलब बचपन से था, मतलब स्कूल में एक लड़की थी वो ऐसी ही खेलती थी, मतलब ऐसे उसने ज्वाइन किया था शौक के लिए, मतलब मैंने भी कहा, मैंने खुद फॉर्म फिल किया, मैं मैंने पेरेंट्स को भी नहीं बोला था कि मैं टाइकोंडो या वुशु खेलने जाना है, तो मैंने फॉर्म फिल किया, तो वो मैंने कोच को दिया था, तो वो मुझे बोल रहा कि आपने घर में परमिशन लेके आई आप, मैंने कहा नहीं ऐसा नहीं है।
हम्म, हम्म, हम्म,
फिर मतलब उन्हीं ने मतलब मेरे मतलब रिश्तेदारी है तो उन्हीं ने मतलब करवाया था, फिर कहाँ तक कि इसने कैसे किया ये वो, तो साइन वाइन करा दिया था। फिर उससे मतलब मैं थर्ड क्लास से मैं खुद खेल रही हूँ, थर्ड क्लास से जी।
हम्म, हम्म, खुद खेल रहे हैं। अच्छा, अगर हम बात करें कश्मीर की, श्रीनगर की, फ़िलहाल हम पिछले कुछ समय की बात करें उस तरह का माहौल नहीं है, बड़ा ओपन माहौल नहीं है, आपने हरियाणा भी गए, बाकी राज्यों में भी गए अलग-अलग, वहाँ का बड़ा ओपन आपको एटमॉस्फेयर दिखा होगा। अब जब श्रीनगर की बात करते हैं तो लगता है कि कहीं ना कहीं कमी है, हम लाइक वो वैसा खुल के एक्सपोजर नहीं मिलता जैसे बाकी यूटीज़ या स्टेट्स के बच्चों को मिलता है।
हाँ, ये तो है मतलब अ, मतलब उतना खुल के मतलब हम नहीं कर सकते मतलब अगर हम मतलब बाहर अगर होते वो ऐसे ही खेल लेते हैं अच्छे से।
हम्म।
मगर अब कश्मीर में देखते हैं मतलब सोसाइटी बहुत गलत सोचती है कि क्या लड़की खेल रही है, ये इसको घर में पढ़ना चाहिए, ये नहीं इन सब कामों के लगेगी।
हम्म।
तो मतलब मैं उनको ये कहना चाहती हूँ कि लड़कियाँ कम नहीं है लड़कों से, लड़कियाँ भी कर सकती हैं।
हम्म। हम्म।
स्पोर्ट्स में मतलब तब भी फ़ोन तो नहीं चला रही, ड्रग्स तो नहीं ले रही है, सही काम कर रही है, तब भी मेडल स्टेट के लिए खेल रही है, ड्रग्स तो नहीं ले रही है।
हम्म। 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 और ड्रग्स की आपने बात की, बहुत ज़्यादा अगर हम बच्चे देखें, एक तो ड्रग्स में ड्रग एडिक्टेड एडिक्टेड हैं, दूसरा वो सोशल मीडिया से बहुत ज़्यादा एडिक्टेड पाए जाते हैं, मोबाइल में ही ज़्यादा समय निकालते हैं।
जी।
आप कितना यूज़ करते हैं मोबाइल अगर हम बात करें, मतलब रैंडमली यूज़ करते हैं या फिर बाकी बच्चों की तरह?
नहीं, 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 मैं नहीं ज़्यादा यूज़ करती मतलब मेरे को टाइम ही नहीं मिलता है, पढ़ाई भी सँभालनी पड़ती है, गेम भी, फिर नेशनल्स होते हैं, फिर मतलब टाइम पे मतलब सब कुछ करना पड़ता है, फ़ोन चलाने का टाइम नहीं मिलता, ना ही टीवी, टीवी तो है ही नहीं।
तो मतलब हम्म, मतलब आपके जो बाकी जो आपकी फ्रेंड्स हैं स्कूल में, तो आप उनको देखते होंगे तो मन में आता होगा कि, लेकिन क्या लगता है उन बच्चों के लिए जो ज़्यादा ही समय आजकल के टाइम में फ़ोन में निकालते हैं, फिज़िकली भी वो लोग वीक हो दि, दिखने को आते हैं साफ़ तौर पर, तो लगता है कि मोबाइल में ज़्यादा इन्वॉल्व रहना कहीं ना कहीं स्पोर्ट्स एक्टिविटी को मोबाइल आपसे दूर कर देता है।
जी, मतलब मेंटली वो लोग फ़िट नहीं है, ना ही फिज़िकली मतलब मैं बहुत कहूँगी नहीं फ़िट है। मतलब फ़ोन पे एक तो आइज़ भी ख़राब हो जाती है, ना ही दिमाग दिमाग सिर्फ़ फ़ोन की तरह रहता है। मैं जब मैं फ़ोन देखती नहीं हूँ, मैं ज़्यादा मतलब स्पोर्ट्स की तरह मतलब एक्टिविटीज़ ज़्यादा करती हूँ मैं।
हम्म।
तो मतलब मेरे को लगता है कि ज़्यादा फ़ोन चलाने से उतना फ़ायदा नहीं है जितना मतलब मैंने अभी गोल्ड निकाला। मतलब उस लड़की को देख के जो फ़ोन चला रही है और मेरे को देख के जो मैंने गोल्ड निकाला है, तो वही।
हम्म। तो अगर पेरेंट्स की बात करें तो उन वो भी गेम किसी गेम से जुड़े हुए हैं?
नहीं, नहीं, वो किसी गेम से जुड़े नहीं हैं बट वो सपोर्ट फुली सपोर्ट करते हैं। मैं उनको thank you बहुत ज़्यादा करना चाहती हूँ।
अच्छा, अगर हम बात करें, अभी आप हरियाणा से होके आई हैं, वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर, वहाँ का जो माहौल एटमॉस्फेयर है किस तरह दिखा, और यहाँ की गवर्नमेंट अगर हम जम्मू कश्मीर की बात करें क्या कुछ कमियाँ दिखती हैं आपको, लगता है कुछ चेंजेस होने चाहिए?
हाँ, चेंजेस बहुत ज़्यादा होने चाहिए, हमें सपोर्ट चाहिए गवर्नमेंट का, अगर नहीं हुआ तो मतलब हम आगे जो है लेवल पे हम नहीं आ सकते हैं।
अभी के टाइम में कुछ गवर्नमेंट सपोर्ट रही इस टूर्नामेंट के लिए, या फिर आप अपने खुद से ही आप गए थे अपने पेरेंट्स के खर्चे खर्चे के ऊपर?
हम खुद के खर्चे पे गए थे, पेरेंट्स के खर्चे पे, हमें गवर्नमेंट ने बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं किया। अब देखते हैं अब क्या होता है।
तो साफ तौर पर अगर मैं बताऊं, Sadia Tariq हैं, छोटी उम्र है, 9th class में पढ़ती हैं और पहले ये टाइकवांडो में खेलती थी, 5 साल खेलती रही, फिर वुशु गेम इनमें आई और अभी ये फ़िलहाल 19th Junior Wushu Nationals Games थी, उसमें जो है अंडर 17 कैटेगरी में गोल्ड लेके आई हैं। बाकी जगह की बात करें तो अगर बच्चे या फिर प्लेयर्स या यु युवा होते हैं, वो मेडल्स निकालते हैं, उनको बहुत ज़्यादा उनको प्रेफरेंस दी जाती है, बहुत ज़्यादा उनको सपोर्ट किया जाता है स्टेट गवर्नमेंट द्वारा या यूटी गवर्नमेंट्स द्वारा। लेकिन कहीं ना कहीं जम्मू कश्मीर में अभी भी कहा तो बहुत बहुत कुछ जाता है, लेकिन उतना कुछ होता नहीं है। हालांकि कुलदीप हंडू जो हैं, उनको अभी द्रोणाचार्य अवार्ड भी मिला है, वो एक हमारे जम्मू कश्मीर के लिए एक बहुत बड़ी एग्जांपल है। उनको देखकर बहुत ज़्यादा बच्चे उनको देखकर गेम्स में आते हैं, रोल मॉडल हैं बहुत सारे। और Sadia Tariq जैसे बच्चे जो कि श्रीनगर से हैं, बेटी हैं, और लड़कों के बराबर कंधे से कंधा मिलाकर ये लोग जम्मू कश्मीर का नाम रोशन कर रहे हैं। तो हमारे सबके लिए बहुत बड़ी प्राउड की बात है और साफ तौर पे गवर्नमेंट के लिए एक हम यही उनसे एक दरख्वास्त करेंगे कि स्पोर्ट्स की तरफ जो बच्चे मेडल लेके आते हैं, इन पर खास ध्यान दें। उनकी जो छोटी छोटी चीज़ें हैं, उन पर अगर वो फोकस करेंगे तो बच्चे और अच्छे परफॉर्म करेंगे और जम्मू कश्मीर में का जो जो मेडल टैली है, वो आने वाले समय में और बेहतर होगा। वीडियो जर्नलिस्ट पवन शर्मा के साथ ख्वाहिश पटियाल, State Times, जम्मू।